क्या हुआ विन्नू? यहां छट पर अकेली क्या कर रही हो? पूनम जी ने अपनी बेटी विनिता जिसे वो प्यार से विन्नू बुलाया करती थी, उससे पूछा. पूनम जी देख रही थी कि जब से विनिता होस्टेल से लोटी है, कुछ अनमनी सी रह रही है. हर वक्त खोई-खोई सी रहती है, और कभी-कभी तो अकेले में स्वयम ही न जाने क्या बुदबुदाती रहती है. उन्होंने कई बार जानने की कोशिश की, लिकिन विनिता ये कहकर टाल जाती कि आने वाली परिक्षाओं की उसे चिंता है. विनिता ने इसी साल सना तक पूरा किया था, और अब प्रशासनिक परिक्षाओं की वो तैयारिया कर रही थी. उसके शहर में धंका, कोचिंग ना होने के कारण उसके माता-पिता ने उसे पास ही दूसरे शहर में भेज दिया था, जहां वो होस्टेल में रहती थी. विनिता शुरू से ही मेधावी छात्रा रही थी, इसलिए उसके माता-पिता का भी उसे पूरा समर्थन था. घर में विनिता की टटेरी बहन का विवाह था, जिसमें शामिल होने के लिए विनिता कुछ दिनों के लिए छुट्टी लेकर यहां आई थी. विवाह समपन हो चुका था, और अब कल विनिता को होस्टेल वापस जाना था. इसलिए पूर्णम जी उसे नीचे चल कर सब के साथ बैठने के लिए बुलाने आई थी, और उसे फिर से परेशान देखकर सूच में डूब गई थी, कि हमेशा सब के चहती, सब को हसाने और स्वैम हसने वाले उनके विन्नु को अठानक आखिर हो क्या गया है. इससे पहले कि वो विनिता से कुछ बाते कर पाती, सहसा विनिता का फोन बजा. विनिता ने फोन रिसीव करके जैसे ही सामने वाले की बात सुनी, वो जोर से चीख मार कर बेहोश हो गई. पूनम जी ने घबरा कर तुरंद अपने पती को आवाज लगाई. दोनों मिलकर किसी तरह विनिता को नीचे कमरे में ले गए. पानी के छीटे मारने पर थोरी देर में विनिता की आँखे खुली. उसके थोड़ा समखलने पर जब पूनम जी ने उससे पूछा कि किसका फोन था, जो वो यू बेहोश हो गई थी. तब विनिता ने रोते-रोते बताया कि हॉस्टल वार्डन का फोन था. उसकी रूममेट और उसकी सबसे प्यारी सहेली निधी ने हॉस्टल में ही अचानक आत्महत्या कर ली थी. पूनम जी जानती थी, निधी और विनिता में बिल्कुल बेहनो वाला प्यार था. इसलिए उन्होंने विनिता को कुछ दिन और घर पर रुक कर तब हॉस्टल जाने के लिए काया, ताकि वो थोड़ी सामान ने हो सके. उनकी बात मानकर विनिता एक सबताह के लिए और रुकी. कुछ दिनों के बाद जब विनिता हॉस्टल पहुंची, तब उसे देखते ही, उसके अगल बगल के कमरों में रहने वाली सभी लड़कियों ने उसे घेर लिया था. विनिता ने जब रोते हुए उनसे निधी के बारे में पूछा, तो उन्होंने बटाया कि निधी के जन दिन की अगली सुभर, जब उसने देर तक दर्वाजा नहीं खोला, और आवाज देने पर भी कोई जवाब नहीं आया, तब सब ने वॉड़न को बुला लिया. उन्होंने दर्वाजा तुडवाया, तो अंदर निधी का मृतिशरीर मिला, डूनने पर पास ही उसका लिखा सूसाइड लेटर मिला, जिसमें उसने लिखा था कि उसका बॉइफरेंड उसे धूखा दे रहा है, इसलिए वो आत्महत्या कर रही है. वॉड़न ने उसके परिवार वालों को बुलाया, तो उन्होंने बदनामी के डर से पुलिस में जाने के लिए मना कर दिया. वॉड़न को भी होस्टेल की बदनामी की चिंता थी, इसलिए वो भी मान गई, और सब लड़कियों से कहा, कि वो इस बारे में किसी को कुछ न बताएं. यह सब सुनकर विनिता बहुत दुखी हो गई थी, किसी तरह स्वयम को संभाल कर जब वो अपने कमरे में पहुँची और निजी के बिस्तर की तरफ देखा, जो की अब खाली हो चुका था, उसके घरवाले उसका सारा समान भी ले जा चुके थे, निजी को याद करते हुए उसके दिल में एक हूग से उठी, किसी तरह स्वयम को समाल कर विनिता फ्रेश हुई और अपनी कोचिंग के लिए निकल गई, होस्टेल वापस आने पर वॉर्डन आँटी ने विनिता से कहा, कि अगर वो अपना कमरा बदलना चाहती है तो बदल सकती है, लेकिन विनिता न कर दी और सोने की कोशिश करने लगी, थोड़ी देर बाद अचानक है विनिता को तेज प्यास लगी, उसने पास ही रखा पानी का बोटल उठाया, तो देखा पानी का बोटल तो खाली था, बोटल लेकर वो पानी लाने के लिए चल पड़ी, अभी वो पानी भर ही रही थी किस ऐसा उसके कानों में आवाज आई, मैं हमेशा कहती हूँ कि सोने से पहले देख लिया करो कि बोटल में पानी है या नहीं, लेकिन तुम कभी नहीं सुनती, देखो आज भी वही हुआ न, विनिता ने चौंक कर देखा और उसे कोई नजर नहीं आया, अपना वहम समझ कर उसने अपना सर ढटका, कि तभी उसे जोर जोर से किसी के हसने की आवाज सुनाई दी, घबराहट में मिनिता के हाथ से पानी की बोटल छूट गई, तेजी से भाग कर वो अपने कमरे की तरफ चली गई, और दर्वाजा बंट कर दिया, तभी फिर से उसके कानों में आई, तुम्हें क्या लगता है, दर्वाजा बंट कर देने से मैं अंदर नहीं आ सकती, कौन है, सामने आओ, विनिता ने घबरा कर कहा, और कमरे की बत्ती जला दी, लेकिन उसे कोई नजर नहीं आया, सारी रात डर की वज़ह से उसू ही नहीं पाई, सुबह होने पर जब उसने बागी लड़कियों को रात वाली बात बताई, तो सारी लड़किया हैरत में पड़ गई, तब है उन में से एक की नजर विनिता की मेज पर गई, उसने चौक कर कहा, तुम तो कह रही थी कि तुम्हारी बोटल बाहर गिर गई थी, पर ये तो यहीं रखी है, लगता ह तुमने नीन में कोई सपना देखा होगा, विनिता ने मेज पर बोटल देखी, तो वो चौक गई, उससे लगा कि हो सकता है उसने सपना ही देखा हो, सारा दिन एकदम सामान्य दिनों की तरह निकल गया, कुछ भी आजीब ना होने के कारण विनिता रात की बात भूल गई, आज सोने से पहले उसने सारी लड़कियों के साथ ही याद से अपने पोटल में पानी भर लिया था, किताबों को बंद करके जैसे ही वो नीन के सागर में डुपकी लगाने लगी, उसे महसूस हुआ मानो कोई उसकी चोटी से उसका गला दबा रहा हो, विनिता ने चीखने क कोशिश की, लेकिन उसकी आवाज उसके गले में ही रूंद कर रह गई, और उसके कानों से एक आवाज डगराई, मैंने कितनी बार कहा हैं न तुमसे, कि अब सीख लो, खुले बालों में मत सोया करना, देखो, आज भी मुझे ही तुम्हारी चोटी बनानी पड़ी, इसी के सहसा उसकी नजर आईने में पड़ी, तो स्वैम को देखकर वो घबरा गई, उसे अच्छी तरह याद था कि सोने जाने से पहले उसने बाल खूले छोड़े थे, लेकिन अब उसकी जगह चोटी थी, इसका मतलब ये सबना नहीं था, विनिता बड़बडाई, वो कमरे से ब उसे जाक कर ही बितानी पड़ी, अगली सुभर जब उसने सब को अपने चोटी दिखाई और दर्वाजा ना खूलनी की बात पूछी, तो सब लड़किया हस पड़ी, उन्होंने विनिता को ले जाकर आईने के सामने खड़ा कर दिया, और बोली, देखो, कहा है चोटी, आईने में अपने खुले बालों को देखकर विनिता का सर चकरानी लगा, सब लड़कियों ने कहा, लगता है तुम्हें निधी की मौत का सग्दमा लगा है, हमारी बात मानो, ये कमरा ही छोट दू, रही दर्वाजा खट-खटानी की बार, तो वो भी तुम्हारा वहम ही है बना ऐसे कैसे हो सकता है कि सब को एक साथ ही सुनाई ना दे, उन सब की बात सुनकर विनिता चुप-चाप अपने कमरे में आ गई, बाहर सभी लड़किया विनिता के बारे में ही चट्टा कर रही थी, उन में से एक ने कहा, लगता है हॉस्टिल में कोई आटमा है, इस पर विनिता को छोड़कर किसी के साथ अजीब नहीं हुआ, इसलिए वो इसे विनिता का वहम मान रही थी, उधर कमरे में विनिता को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, उसने सोचा कमरा बदल देना ही ठीक होगा, और वाडन से बात करने चल पड़ी, कुछी घंटों में विनिता नहीं कमरे में आ चुकी थी, यहां भी वो अकेली ही थी, पर अब उसके मन में कोई डर नहीं था, रात के तीन बज रहे थे, जब अचानक विनिता की आँख खुली, उसे महसूस हुआ, कोई अपने नाखुनों से उसके गालों को नोच रहा है, वो चिलाए जा रही थी, ब रहते हुए खुन का आभास हुआ, उसने तुरंट वॉर्डन आँटी को फोन करके बुलाया, वो घबराई हुई पहुँची, तो देखा विनिता अपने बिस्तर पर बैठी रो रही थी, वॉर्डन आँटी को देखकर विनिता छोटी बच्चे के तरह उनसे लिपट गई और बूली, आँटी, आँटी मुझे बच्चा लीजी, देखिये न, मेरे गालो को किसी ने बेदर्दी से नोचा है, बहुत दर्द हो रहा है मुझे, वॉर्डन आँटी ने जब विनिता के गालो को देखा, तो वहां उन्हें कुछ भी नजर नहीं आया, उन्हें ने विन विनिता के पैरों तले जमीन खिसक गई, उसके दिमाग ने कहां ही करना बंद कर दिया था, विनिता को किसी तरह सुला कर वॉर्डन आँटी वहां से चली गई, पिछली दो रातों की कहानी भी वो बाकी लड़कियों से सुन चुकी थी, उन्हें यकिन हो गया कि विनिता को कोई मानसिक बिमारी है, सुबह होते ही वॉर्डन ने पूनम जी को फोन लगाया, लेकिन फोन विनिता के छोटे भाई ने उठाया, उससे जब उन्होंने पूनम जी के बारे में पूछा, तो उसने बताया कि वो थोड़ी दर पहले ही अचानक ही सीधियों से गिर पड़ी और पापा उनको लेकर अस्पताल गए है, वॉर्डन ने बाद में विनिता के पापा से ही बात करवाने को कहकर फोन रख दिया, सहसा उन्हें अपनी पहचान के एक मनो चिकित सक की याद आई, उन्होंने तिरंत उन्हें फोन लगाया, और विनिता के बारे में बाते अंदर विनिता विक्षिकतों की तरह कभी अपनी पानी की बोतल को उठा कर फैंक रही थी, तो कभी अपनी बालों की चोटी बना कर खोल रही थी, और कभी अपने गालों को नोच रही थी, और फिर अचानक से तेज आवाज में स्वयम ही हसने लग जा रही थी, अगल बग वीनिता को देखकर डर लग रहा था फिर भी वो किसी तरह हिम्मत जुटा कर उसके पास गई और बोली वीनिता ये क्या हालत बना रखी है आओ मैं तुम्हें कहीं ले जाना चाहती हूँ वॉर्डन आँटी को देखकर सहसा वीनिता शांत हो गई और उनके साथ जाने के लिए वो तयार हो गई जब वॉर्डन वीनिता को लेकर डॉक्टर के यहां पहुँची तो उन्होंने अकेले ही वीनिता को बात करने के लिए अपने कक्ष में बुला लिया लेकिन वीनिता ने डॉक्टर के किसी भी सवाल का जवाब नहीं दिया डॉक्टर ने कुछ दवाया लि फैंक दी तब उसे मनाने के लिए उन्होंने उसे चॉकलेट निकाल कर दिया चॉकलेट देखते हैं सहसा विनिता ने अपना सिर्थ दिवार में दे मारा और तेज आवास में बोली नहीं नहीं खाऊंगी मैं चॉकलेट तुम लोग क्या सूचते हो जिस तरह निधि में से मर गई मैं भी मर जाऊंगी नाई नहीं हो गयसे वार्डन विनिता की बात सुनकर चॉक गई उन्हें याद आया कि निधि ने अपने सूसाइल लेटर में सिर्फ ये लिखा था कि वो आत्महत्या कर रही है लेकिन ये नहीं लिखा था कि कैसे और चुकि उसका जान कैसे ली फिर ये विनिता ऐसे क्यों कह रही है ऐसा सोचते हुए उन्होंने विनिता की तरफ देखा तो पाया कि उसकी आंखे एक दम लाल हो चुकी थी मानो उनमें खून उतर आया हो वो गुस्ते में पूरे कमरे में ठकर लगा रही थी वाडन फुर्ती से उठी और विनिता के कमरे को बाहर से बंद कर दिया उनके बाहर आते ही सारी लड़किया बूली आंटी अवह यहां नहीं रहेंगे लगता है होस्टल में किसी बूरी आत्मक हसाया है हमें बहुत डर लग रहा है आंटी वार्डन ने उन्हें कहा दिखो तुम सब को कही जाने की कोई जरूरत नहीं है जाएगी वो जिसे जाना चाहिए वो भी अपनी सही जगा तभी एक लड़की बोली आंटी आपको होस्टल में पूडा करवा लेनी चाहिए हां मैं भी यही सोच रही थी वार्डन ने कहा तभी आटानक सभी लड़कियों को डरामनी हजी की आवाद सुना होने लगी वार्डन ने घबरा कर पूछा कौन हो तुम सामने आओ क्यों मेरी बच्चियों को परिशान कर रही हो जवाब में एक आवाज आई मैं भी तो आपकी ही बच्ची थी ना लेकिन मेरी परवा तो नहीं किया आपने और अब पूजा करवा कर मुझे यहां से निका वार्डन कुछ और कहती कि आवाज के साथ साथ चीजों का इधर से उधर उढ़ना बंद हो गया वार्डन को अब कुछ-कुछ बात समझ में आने लगी थी उन्होंने सारी लड़कियों को होस्टेल के पास ही अपने घर में भेश दिया और स्वैम पुलिस टेशन की तरफ चल पड़ी वहाँ पहुँचकर उन्होंने पुलिस ओफिसर को निधी की आत्महत्या से लेकर विनिता के होस्टेल में आने के बाद हुई सारी घटनाएं और आज विनिता की कही हुई बात से लेकर होस्टेल में गुंजी बदला लेने वाली बात बता कर कहा इंस्पेक्टर सहाब मैं जानती हूँ मुझसे और निधी के परवार वालों से बहुत बड़ी गल्ती हो गई है बदनामी के डर से हमने उसकी आत्महत्या की बात चुपाई जबकि वो हत्या थी मुझे पुरा यकिन है अगर आप सक्ती से वीनिता से पूछताच करेंगे तो सच्चाई सामने आ जाएगी और निधी की आत्मा को भी शान्ती मिल जाएगी उनकी बात सुनकर इंस्पेक्टर ने तुरंट शक के आधार पर वीनिता के खिलाफ रिपोर्ट लिखी और लेडी कॉंस्टेबल के साथ उसे गिराफ़तार करने चल पड़े बड़ी मुश्किल से रस्यों में बान कर वीनिता को काबू में किया गया पुलिस टेशन में सक्ती से पूश्टाच करने पर आखिर वो तूट गई वीनिता ने जो कहानी बताई वो कुछ इस तरह थी निरी यूटूब बहुत अच्छी थी और हर तहर से वीनिता की मदद किया करती थी चाहे पढ़ाई हो या कभी-कभी पैसे की दिक्कत हो उसका एक बॉइफरेंट था अजीद जो बहुत अमीर था कभी-कभी जब वो अजीद से मिलने जाती थी तो वीनिता को भी ले जाया करती थी और अजीद की अमेरी का रॉब जाड़ते हुए वीनिता से कहती भविश्य में तुझे कभी भी पैसो की दिक्कत होना तो मेरे और अजीद के पास आ जाना जब वीनिता इस बात पर गुसा होती तो वो कान पकड़ कर कहती अरे मैं तो मजाग कर रही थी सहली हूँ यार तेरी सांस नहीं हूँ वीनिता कुछ नहीं कहती फिर भी मन हे मन निरी के प्रती उसके मन में एक कड़वाहट भरती जा रही थी जीदी ने ऐसे ही एक दिन मजाग में अजीद से कहा कि अगर मैं मर जाओं तो तुम वीनिता से शादी कर लेना पंड़ बेचारी को कहा मिलेगा तुम जैसा लड़का ये बात वीनिता के दिमाग में बैठ गई पुजानती थी कि उसका साधारन परिवार कभी उसके लिए अजीद जैसा लड़का नहीं ढून सकता था इसलिए उसने पहले धीरे धीरे अजीद से नजदी क्या बढ़ाई और जब वो उसका अच्छा दोस्त बन गया तब निधी को रास्ते से हटाने के लिए उसने एक योजना बनाई कुछी दिनों में निधी का जन दिन आने वाला था इस जन दिन पर मैं तुझे एक ऐसा उपहार दूँगी जो तु हमेशा याद रखेगी निधी विनिता मन ही मन सोच कर मुसकाई और अपने काम में लग गई विनिता को दूसरों की हैंडराइटिंग की नकल उतारने में महारत हासिल थी जिसके बारे में कोई नहीं डानता था इसका फाइदा उठा कर उसने निधी की हैंडराइटिंग में एक सुसाइड लेटर लिख कर एक लिफाफे में डाल दिया निधी रोज रात नियम से खाने के बाद चौकलेट खाया करती थी विनिता ने इंटरनेट पर खोच कर एक ऐसा जहर खरीदा था जो अपना काम करने के बाद निशान नहीं छोड़ता था इसके लिए उसे दवा दुकानदार को दिये गए पांच हजार रुपियों का भी कोई अफसोस नहीं था मौका देखकर विनिता ने इंजेक्शन की मदद से एक चौकलेट में जहर डाल कर उसे अपने पास रख लिया सब कुछ योजना के अनुसार होने जा रहा था पर शादी में अपने घर जाने के लिए जब वो निकली तब निधी के जन्म दिन के लिए उसे उपहार के साथ सुसाइड लेटर वाला लिफाफा और अपने पास रखा चौकलेट देते हुए बूली दीखो हो सकता है मैं तेरे जन्म दिन के दिन ना आपाऊं इसलिए उपहार देकर जा रही हूं हा पर तुझे मेरे कसम ये लिफाफा अपने जन्म दिन की रात पर ही खोलना और ये चौकलेट भी तब ही खाना हा निधी ने बिना किसी शक के उसकी बात मान ली जन्म दिन की रात आदत के अनुसार चौकलेट खाते हुए उसने विनिता का दिया हुआ लिफाफा खोला उनमें लिखा लेटर पढ़ते हुए वो चौक गई लेकिन इससे पहले कि वो कुछ खमज दी जहर ने अपना काम कर दिया था अगली सुभर जब देर तक नीधी ने दर्वाजा नहीं खोला तो सब लोगों को शक हुआ और जब कमरे का दर्वाजा तोड़ा गया तो नीधी कमरत शरीर और वो लेटर वहाँ पढ़ा पाया गया लेटर देखकर सब ने उसे आत्महत्या मान लिया और विनिता को लगा वो बच गई विनिता के मुझ से बया की गई उसकी सचाई को इंस्पेक्टर ने सबूत के रूप में रिकॉर्ड कर लिया था सब लोगों के देखते देखते अचानक विनिता उठी और दिवारों से अपना माथा जूर जूर से टकराने लगी कभी वो पागलों की तरह हस्ती तो कभी बोलती देखनी दी अब मैं भी अमीर हो जाऊंगी तुछ से ज्यादा अमीर है इंस्पेक्टर ने विनिता को हवालात में डाल दिया और डॉक्टर को बुलवा के उसकी मरहम पट्टी करवा दी वार्डन को जब इंस्पेक्टर ने सारी बाते बताई तो उनके लिए भी भरोसा कर पाना मुश्किल हो गया था कि एक सीधी साधी दिखने वाली विनिता ऐसा भी कर सकती थी उन्होंने निधी के कमरे में जाकर उससे माफी मांगते हुए कहा दिखो मुझे माफ कर दे ना बिटा पर अब मैंने अपनी गल्टी सुधार ली है अब इस होस्टेल की दूसरी बच्चियों को परिशान मत करना सहसा उन्हें लगा कि कोई कमरे से जा रहा है उन्होंने आसपास देखा पर कोई नहीं था वो समझ गई कि अब निधी की आत्मा संतुष्ट हो चुकी है और अब वो नहीं आएगी उन्होंने सारी लड़कियों को बुला कर सारी बात बताई और कहा कि अब डरने की कोई जरूरत नहीं है गुनेहगार को उसकी सजा मिल चुकी है उसके बाद दोबारा होस्टेल में फिर कभी किसी को वो टरावनी हसी नहीं सुनाई पड़ी उधर विनिता के घर वालों को जब सारी बात पता चली तो वो अपने होश ही खो बैठे थे उन्हें यकीन ही नहीं हो पा रहा था कि हमें शासिफ अपनी पढ़ाई लिखाई से मतलब रखने वाली उनकी बेटी ऐसा भी कुछ कर सकती है उन्होंने विनिता से मिलने से भी मना कर दिया अदालत ने विनिता की मानसिक हालक देखते हुए उसे पागल खाने भेश दिया पागल खाने में भी अकसर विनिता की कानों में निधी की डरावनी हसी गुणजा करती थी और होस्टेल में घटी डरावनी घटनाए याद आती रहती थी आखिरकार एक दिन उसने अपने दुपट्टे का फंदा लगा कर अपना जीवन समाप्त कर दिया बिना सोचे समझे किये गए निधी के मजाग ने उसके साथ साथ विनिता का जीवन भी खत्न कर दिया था और होस्टेल के इतिहास में लिग दिया एक डरावना पन्ना जो वाहर रहने वाली सभी लड़कियों के दिल दिमाग में हमेशा के लिए ठब गया था